नमस्कार आप देख रहे हैं ताफ फुल जड़ी और मैं शुर्ती श्री लंकान ब्यूटी जैकलें फर्नांडेस की मुसीबते कम होने का नाम नहीं ले रही है अब उनके लिए नई मुसीबते सामने आ रही है दिल्ली के तिहार जेल से 200 करव और मसूलें वाले मामले में रोजाना नए नए खुलासे हो रही है कोई नए कोई नया कनेक्शन सामने आ ही रहा है अधिक तर कनेक्शन बॉलवूट के सामने आ रहे हैं अब इस केस में प्रवर्तन देशाले यानि एडी ने अपनी चार्चीट दाखिल की है या चार्चीट मनी लॉंडरी के तहट दाखिल की गई है एडी ने अपनी चार्चीट में ठंग सुकेश चंदरशेखर को लेकर कई बड़े चोटाने वाले खुलासे किये हैं रिपोर्ट के मुताबिक एडी ने अपने आरोप पत्रों में जैकलिन फंडांडरीस और नोरा फतेखी का भी जक्र किया है इस रिपोर्ट के मुताबिक सुकेश चंदरशेखर और जैकलिन फंडांडरीस ने 2021 जनवरी के महीने में एक दूसरे से बात करना शुरू किया था एडी ने अपनी या चार्चीट मनी लॉंडरिंग मामले में दिल्ली की एक अदालत में दाखिल की है 700 परने की इस चार्चीट में एक्ट्रिस नोरा फतेखी और जैकलिन फंडांडरीस का नाम भी शामिल है इनी द्वारा दाखिल की गई इस चार्चीट के अनुसार सुकेश ने जैकलिन को करिप 10 करोड के गिफ्ट दिये थे जिसमें से एक BMW कार महने गहने 52 लाख रुपए की एक कीमत का गोड़ा एक आईफोन शामिल है इसके अलावा सुकेश ने जैकलिन को चार फालसी बिल्लियां भी गिफ्ट दी थी जिसमें से एक बिल्ली की कीमत लगभग 9 लाख रुपए है इसके साथ ही सुकेश जैकलिन के खाते में वह उनके भाई बहनों के खाते में करोरो रुपए भीजते थे इनिन अपनी चार्ट शीट में एक्टरिस नोरा फतेही पर भी कई आरुप लगाए है रिपोर्ट के नुकार सुकेश ने नोरा को एक BMW कार और एक आईफोन गिप्ट किया था जिसकी कुल कीमत लगभग 1 करोर रुपए है आपको बता दे कि सुकेश चन्रशेखर जब जेल में था तो वो जैकलिन से मोबाईल फोन पर बात करता था जब सुकेश जवानत पर बाहर आया तो उसने चन्नाई के लिए चार्टेट फ्लाइड बुकिंग सुरेश और जैकलिन चन्नाई के एक होटल में भी रुके थे एडी के मुताबिक एक्ट्रस जैकलिन परनांडेस से 30 अगस्त को लभग आज घंटे तक पूछताच की गई थी आपको जानकारी के लिए ये भी बताते चलें कि एडी एक्ट्रस के खिलाब 200 करोर रुपे की जबरन मसूली के ठग सुकेश चंडरशेखर से जुड़े मामले में लोकाउट सर्कुलर जारी किया है तो उसके मुताबिक जाक्लिन फर्णांडेस को मुंबई एरपोर्ट पर इमिग्रेशन ओफिसर द्वारा रोका गया था जाक्लिन फर्णांडेस को मसकट के लिए रवाना होना था तो आपका इसमें क्या कहना है अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइए और वादी दख हमारे चानल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले धन्यवाद